हेलो दोस्तों, I hope you all are well. तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि हमारे द्वारा बनाए गए वीडियोस आपको पसंद आ रहे होंगे। तो आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए ताकि हर प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके। और दोस्तों, ये है हमारे daily current affairs की सीरीज़। महीना चल रहा है जून, आज है थर्टी, 13 JUNE 2020। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के important current affair in news. तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो इंडिया में निर्म, इंडिया, तो भारत में स्वनिर्मित जो हमारा स्वदेशी है wireless physiological parameter monitoring system, जिसका नाम है कोई कोविड बीप, जो कि को, कोरोना वायरस से अफेक्टेड पेशेंट हैं उनको मॉनिटर करने के लिए बनाया गया है। तो इसको लॉन्च किस, किन्होंने किया? तो इसको लॉन्च किया गया union minister of development of north eastern region जो हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके द्वारा कोविड बीप को लॉन्च किया गया। और इसको बनाया गया है employment employees state insurance corporation medical college Hyderabad ने कोलेब्रेशन किया है IIT Hyderabad, Tata institute of fundamental research Hyderabad और electronic corporation of India limited. तो इन सब ने मिलके बनाया कोविड बीप, जो कि कोरोना वायरस से अफेक्टेड पेशेंट हैं उनकी मॉनिटरिंग के काम आएगा। तो रुक करते हैं अगली खबर की ओर। तो जो वर्ल्ड आर्चरी कमेटी ने निर्णय लिया है कि 2020 जो 2020 की सितंबर में वर्ल्ड आर्चरी फील्ड चैंपियनशिप होनी थी, इसको किस वर्ष तक के लिए पोस्टपोन कर दिया गया है। तो इसकी डेट आगे बढ़ा दी गई है। तो अब इसकी जो डेट है वो है 2020, 22। तो 2022 में अब ये वर्ल्ड चैंपियनशिप होगी और ये वर्ल्ड चैंपियनशिप होनी है यांगटोन, जो कि साउथ डकोटा यूएस में स्थित है। और जो वर्ल्ड आर्चरी एसोसिएशन है इनका हेडक्वार्टर है लुजेन स्विट्जरलैंड में और इनके फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं मारियो स्क्रेजेला और प्रेसिडेंट हैं यूगुर इर्डेनर। तो वर्ल्ड आर्चरी फील्ड चैंपियनशिप को 2020 से शिफ्ट कर दिया गया है 2022 में। और एक कन्नड़ एक्टर थे जिनका उनचालीस साल की उम्र में एक हार्ट अटैक के कारण इनकी मृत्यु हो गई। तो किस कन्नड़ एक्टर की मृत्यु हुई? तो ये हैं चिरंजीवी सरजा। तो चिरंजीवी सरजा जो कि कन्नड़ एक्टर थे, इनकी 39 ईयर की उम्र में मृत्यु हो गई।
तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने अपने जो राज्य के राज्य गान है, जो स्टेट एंथम है, वो उसको मंजूरी दे दी गई है और इनका स्टेट एंथम होगा बंदे उत्कल जननी, जिसको कांत कांता काबी लक्ष्मीकांत मोहपात्रा की पोएम से लिया गया है, जो कि उन्होंने 1912 में लिखी थी। तो बंदे उत्कल जनानी जो राज्य का राज्य गान होगा, जो स्टेट एंथम होगा, ये होगा उड़ीसा का। आप उत्कल से, जो उत्कल तट है, ये उड़ीसा के तट को कहते ही हैं, तो आप इधर से भी इसको गैस कर सकते हैं। और जो रसगुल्ला है, इसको स्टेटस मिला है, जियो जी जो जीआई टैग दिया गया है, वो भी उड़ीसा से ही मिला है। तो किसने जो second state food safety index है, इसमें 2019-20 के लिए, जो कि food safety and standard authority of India ने इस रैंकिंग को रिलीज किया, तो लार्जर स्टेट में food state food safety index में टॉप किसने किया? तो लार्जर स्टेट की कैटेगरी में टॉप किया गया गुजरात के द्वारा, और स्मॉलर स्टेट की कैटेगरी में टॉप किया गया गोवा के द्वारा। और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे हर साल 7 जून को मनाया जाता है, और इस वर्ष का थीम था food safety is everyone's business. जो फूड सेफ्टी है वो हर किसी का व्यवसाय है। तो कौन सी स्टेट है जिसने अपने जो सड़क पे दुकान लगाने वाले हैं उनके रजिस्ट्रेशन के लिए एक पोर्टल और मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना के लिए 300 करोड़ रुपए जो उनके शहरी लोकल वेंडर, जो शहर सड़कों में दुकान लगाने वाले दुकानदार हैं, उनके रजिस्ट्रेशन पोर्टल के लिए दिए हैं। तो मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना इसको लॉन्च किया गया मध्य प्रदेश के द्वारा, और इस योजना के लिए दिए गए हैं 300 करोड़ रुपए। तो कौन सी स्टेट है जिसने मेघ संदेशा और मेघ संदेशा ऐप और वर, वरुण मित्र वेब पोर्टल को लॉन्च किया, जो कि रियल टाइम इंफॉर्मेशन देगा वेदर की, रेनफॉल की और फ्लड की, बाढ़ से रिलेटेड। तो इस पोर्टल को जो मेघ संदेशा ऐप और Varun Mitra web portal launch किया गया कर्नाटका के द्वारा। तो कौन सी स्टेट है जिन्होंने एक प्लांटेशन, जो पौधे लगाने की एक ड्राइव जिसका नाम दिया उन्होंने थैंक यू मॉम, इसको स्टार्ट किया और ये ड्राइव स्पेशली चलाई गई जो कि डिसेबल पर्सन है उनको सोशल जस्टिस दिलाने के जो जस्टिस से रिलेटेड। तो social justice and disable welfare directorate ने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे में इसको, इस ड्राइव को चलाया थैंक यू मॉम. तो ये किस किस राज्य में स्टार्ट हुई? तो ये हुई मध्य प्रदेश राज्य ने थैंक यू मॉम ड्राइव को स्टार्ट किया, जो कि जो प्लांट प्लांटेशन से रिलेटेड है, जो कि वृक्षारोपण से संबंधित है।
तो तो किस इंस्टीट्यूट के साइंटिस्टों ने एक मैग्नेटो कैलोरिक मटेरियल को डेवलप किया है जो कि कैंसर के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल हो सकता है? तो मैग्नेटो कैलोरिक मटेरियल जो कि किस इंस्टीट्यूट किस इंस्टीट्यूट के साइंटिस्टों ने इसे डेवलप किया है? तो इसको डेवलप किया गया है International Advance Research Centre for Powder Metallurgy and New Materials. तो इस इंस्टीट्यूट के साइंटिस्ट ने इस मटेरियल को डेवलप किया है और इनका हेडक्वार्टर है हैदराबाद, तेलंगाना में, हैदराबाद में भी बेलापुर में। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही है। तो एक रिपोर्ट आई है, एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स को रिलीज किया गया है, तो इसमें भारत की रैंक कौन सी है और इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया येल यूनिवर्सिटी और कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने मिलके। तो 180 देशों में भारत की रैंक है 168। तो एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में हमारी रैंक है 168। येल यूनिवर्सिटी और कोलंबिया दोनों ही यूएसए की यूनिवर्सिटीज है, सम्मानित यूनिवर्सिटीज है। तो वेस्टर्न कोलफील्ड ने अपनी एक सब्सिडरी को ओपन किया है, तो किस राज्य में इन्होंने अपनी एक कोल इंडिया लिमिटेड को ओपन किया है? तो इन्होंने ओपन किया अपनी नई सब्सिडरी वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड ने मध्य प्रदेश में। और गार्गो इंटरनेशनल ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? गार्गो इंटरनेशनल जो कि एक ल्यूब्रिकेंट से रिलेटेड कंपनी है, तो इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया सोनू सूद ने, सोनू सूद को, जिस जिन्होंने हाल ही में जो माइग्रेंट वर्कर हैं उनको घर पहुंचाने के लिए एक मुहिम छेड़ी थी, जिनके तहत उन्होंने बहुत सारे माइग्रेंट वर्कर को घर पहुंचाया है और लगातार अभी भी उस क्षेत्र में प्रयास कर रहे हैं। तो सोनू सूद याद रखिएगा, इनका नाम हाल ही में न्यूज़ में बहुत आया था, तो गार्गो इंटरनेशनल के ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। आठ जून को एक मैसिव फायर ब्रोक हुआ था नेचुरल गैस ऑयल के कुएं में, जो कि बागजान ऑयल फील्ड है। तो ये किस राज्य में स्थित है? तो बागजान ऑयल फील्ड आसाम राज्य में स्थित है और आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल। तो कितनी कंट्री अभी तक कोविड नाइन्टीन से मुक्त हो चुकी हैं? तो अभी तक नौ कंट्रीज़ जो हैं वो कोविड नाइन्टीन से मुक्त हो चुकी हैं। अब इनकी इन कंट्रीज़ में कोविड नाइन्टीन का कोई भी पेशेंट नहीं है। तो ये कंट्रीज़ हैं न्यूजीलैंड पहली कंट्री थी, Tanzania, Vatican, Fiji, Montenegro, Seychelles, Timor Leste, Papua New Guinea, S Saint Kitts और नेविस। तो ये जो नौ कंट्रीज़ हैं ये कोरोना वायरस से मुक्त हो चुकी हैं। और पहली कंट्री जो थी याद रखिएगा वो है न्यूजीलैंड। तो किस इंस्टीट्यूट के साइंटिस्टों ने एक नए प्लेनेट जिसका नाम है कोई के ओ आई four five six point zero four और इसका होस्ट स्टार है केप केपलर 160। इसको खोजा है और ये मिरर इमेज है। जिस प्रकार से हमारा प्लेनेट और सन है उसी प्रकार से ये प्लेनेट और इसका सन है। तो ये एकदम मिरर इमेज है हमारे ही जैसे प्लेनेट और सन की। तो इसको खोजा गया है Max Planck Institute for Solar System Research, जो कि जर्मनी का एक इंस्टीट्यूट है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। तो K O I four five six point O four और केपलर वन सिक्सटी ये दोनों को खोजा गया है Max Planck Institute for Solar System and Research, जो कि जर्मनी में स्थित है। तो किस इंस्टीट्यूट के रिसर्चर्स ने क्लेम किया है कि वो एक हाई एफिशिएंसी मास्क बनाएंगे जो हमारी वेस्ट पेट बॉटल्स होती हैं, जो वेस्ट बॉटल्स होती हैं उनसे वो एक हाई एफिशिएंसी मास्क बनाएंगे। तो ये बनाया जाएगा Indian Institute of Technology Mandi, Himachal Pradesh में है जो, तो उनके द्वारा ये मास्क बनाए जाएंगे जो वेस्ट बॉटल्स होती हैं उनसे। तो कौन सी कंपनी है जिसने कोलैबोरेशन किया है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और Hindustan Coca Cola Beverage Private Limited के साथ, और इन्होंने प्रोजेक्ट पृथ्वी एक जॉइंट इनिशिएटिव डेवलप किया है जो कि जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट है उसके उससे रिलेटेड है। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट के लिए प्रोजेक्ट पृथ्वी जो कि यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम और Hindustan Coca Cola Beverage Private Limited ने स्टार्ट किया है। तो ये तो इनके साथ कौन सी कंपनी ने इनको इनके इन दोनों के साथ कोलैबोरेशन किया है? तो ये कंपनी है रिसाइकल, ऑप्शन नंबर ए। तो रिसाइकल ने कोलैबोरेशन किया है यूएनडीपी और Hindustan Coca Cola Beverage Private Limited के साथ प्रोजेक्ट पृथ्वी में, जिसमें कि ये प्लास्टिक की जो समस्या है उसके मैनेजमेंट से रिलेटेड काम करेंगे। तो दोस्तों ये थे आज के करंट अफेयर्स। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए। और दोस्तों कोई भी आप अगर सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वो सुझाव हमें दे सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन भी अगर आप पूछना चाहते हैं तो वो कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं। साथ साथ अगर आप किसी कोई स्पेशल वीडियो चाहते हैं तो उसका भी सुझाव आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और दोस्तों इसी प्रकार अपना सपोर्ट हमें हमारे साथ बनाए रखिए, निरंतर कोशिश करते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए और ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।